जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। मैं हूं mayur mogre. तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि heat wave से कैसे बचा जा सकता है, क्योंकि heat wave बहुत ही खतरनाक होता जा रहा है, उससे कई लोगों की जानें जा रही है और इसी वजह से बहुत ज़रूरी है कि heat wave से हम कैसे बच पाए, क्योंकि heat wave सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पाकिस्तान में भी काफ़ी बुरी तरीके का अपना असर जो है वो दिखा रही है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो heat wave है बहुत ही बुरी तरीके से सभी तरफ यहाँ पर अपना कहर जो है वो बरसा रही है। जैसे कि आप देख सकते हो कि भारत में ही बोलिए, पाकिस्तान में बोलिए, हर जगह, क्योंकि क्लाइमेट चेंज जो है उसका असर अब हर जगह दिखाई दे रहा है, वो सिर्फ भारत तक सीमित नहीं रह रहा है। और इसीलिए ग्लोबल लेवल पर क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए देशों ने कुछ करना चाहिए, ऐसी योजनाएं कई बार सामने निकल कर आती है। खैर, जब हम यहाँ पर बात करते हैं heat wave की, तो हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी heat wave जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो heat wave जो है ये हमारे प्रीलिम्स के लिए heat wave, global warming, climate change, इन सभी चीज़ों के लिए यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसी के साथ साथ अगर हम मेंस पर्सपेक्टिव से बात करते हैं तो heat wave के कॉजेज़ क्या क्या है, इम्पैक्ट्स क्या क्या है, मेजर्स हम क्या क्या ले सकते हैं उसे टैकल करने के लिए, ये सारी चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इन सभी पर्सपेक्टिव से हम आज के इस वीडियो को कवर करने की कोशिश करेंगे। अब उससे पहले एम एम अकेडमी ऐप अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए। यहाँ पर आपको upsc के लिए कंप्लीट पैकेज मिल रहा है। जी हाँ, सभी कोर्सेस अवेलेबल है। जी एस वन बोलिए, जी एस टू बोलिए, जी एस थ्री बोलिए, जी एस फोर बोलिए, प्लस आपको बोनस कोर्सेज जो है वो भी मिलते हैं, पर्सनल गाइडेंस जो है वो भी मिलता है और ऑल इन वन सब्सक्रिप्शन है, क्योंकि इतने कम प्राइस है कि आपको ऐसा लगता है कि भाई एक ही सब्जेक्ट के लिए है क्या? जी नहीं, ऑल इन वन है। एक बार अगर आप लोगे तो जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सब अनलॉक हो जाएंगे। तो डाउनलोड कीजिए एम अकेडमी ऐप और वीडियोस को एंजॉय कीजिए। तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद आप साइन अप कर सकते हो, Demo लेक्चर जो है वो भी देख सकते हो, क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ कि पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो। प्रोफाइल पर जाइए, प्लान परचेस कीजिए, कोर्सेज को एंजॉय कीजिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हो इंडिया का मैप, जहाँ पर आपको जो heat wave है उसका असर देखने को मिलेगा। तो आप देखिए कितना बुरी तरीके का असर यहाँ पर heat wave की वजह से हो रहा है। यहाँ पर कंप्लीट रेड मार्क जो है आपको दिखाई दे रहा है, जितना ब्राउन इसमें और ज़्यादा heat wave जो है वो दिखाई दे रहे हैं। तो ये वाला जो पैच अगर आप देखोगे स्पेसिफिकली बहुत ही बुरी तरीके से इम्पैक्ट हुआ है और इसकी वजह से काफ़ी लोगों की जान जो है वो भी जा रही है। मतलब आप देखोगे तो जैसे जैसे हम साल आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे जो गर्मी है वो भी बढ़ती जा रही है और जितनी गर्मी बढ़ेगी उतना ही ज़्यादा जो नुकसान है वो हमारे देश को होगा। अब देश को नुकसान कैसे होगा वो भी हम आगे जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले heat wave क्या होती है ये यहाँ पर समझना बहुत ज़रूरी है। Heat wave क्या है? Heat wave एक period of abnormally high temperature है। मतलब क्या होता है, एबनॉर्मली जो टेम्परेचर है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। जितना नॉर्मल टेम्परेचर रहेगा उससे एबनॉर्मली, मतलब नॉर्मली तो है वो समर में टेम्परेचर इंक्रीज होता ही है, लेकिन यहाँ पर एबनॉर्मली टेम्परेचर बढ़ रहा है और इसकी वजह से जो लोग हैं उनकी जान भी यहाँ पर जा सकती है। जो ह्यूमन बॉडी है उसके लिए वो फेटल जो है वो भी साबित हो सकता है। यहाँ पर इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है वो बेसिकली यहाँ पर heat wave आई या नहीं है ये यहाँ पर दर्शाती है हमारे देश में। तो कब डिक्लेयर किया जाता है heat wave के बारे में? जब टेम्परेचर जो है वो at least forty degree Celsius plain में पहुंच जाता है, मतलब जो प्लेन वाला इलाका है, and thirty degree Celsius hilly region में जब पहुंच जाता है, क्योंकि हिली रीजन अगर आप देखोगे तो ज़्यादातर ठंडे रहते हैं। अब ठंडी जगह पर भी अगर गर्मी एबनॉर्मली इंक्रीज हो जाए तो वो heat wave जो है वो डिक्लेयर कर दी जाती है। मतलब समझ लीजिए कि नॉर्मली आपके यहाँ पर टेम्परेचर अगर thirty five thirty six degree temperature रहता है, लेकिन अगर नॉर्मल टेम्परेचर में पाँच से छः डिग्री का एबनॉर्मल यहाँ पर रेंज बढ़ जाए टेम्परेचर में, तो उसे heat wave जो है वो बेसिकली डिक्लेयर कर दी जाती है। तो ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ सकता है। अब देखिए क्या है कि बहुत सारी जगहों पर जो जो ग्लोबल वार्मिंग है, पॉपुलेशन ग्रोथ है, इसकी वजह से क्या हो रहा है, ज़्यादा जो एक्सपोजर है वो हो रहा है हीट को, है ना। इसलिए अर्बन हीट आइलैंड जो है वो भी हमें देखने को मिल रहे हैं। तो एग्जाम के लिए आपको अर्बन हीट आइलैंड पर भी क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है, वो आपको पता रहना चाहिए। अब यहाँ पर हार्मफुल कितनी होती है, जो heat waves है कितनी ज़्यादा हार्मफुल होती है, तो देखिए यहाँ पर ह्यूमन मोर्टेलिटी जो मौत है काफ़ी ज़्यादा होती है। नंबर जो है heat wave डेज़ के इंडिया में वो इंक्रीज़ हो गए हैं। पहले अगर आप देखोगे तो काफ़ी कम थे, है ना, लेकिन अब यहाँ पर क्या हो गए हैं, काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए। जो दिन है गर्मी के वो अब काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए हैं और जितने गर्मी के दिन बढ़ेंगे उतनी ही जो मौतें हैं वो भी बढ़ जाएगी। जो heat wave है उसकी वजह से जो मौत होती थी पहले समझ लीजिए नाइनटीन नाइंटी के आसपास जो मौत है वो पाँच साढ़े पाँच हज़ार के आसपास देखने को मिलती थी, लेकिन अब वही यहाँ पर ग्यारह हज़ार बारह हज़ार तक जो है वो चली गई है। तो आप समझ सकते हो कितना बुरा इम्पैक्ट यहाँ पर हो रहा है। उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इकोनॉमी जो है उस पर भी काफ़ी बुरा इम्पैक्ट हो रहा है। मतलब इकोनॉमी में कैसे होगा, तो बहुत सारे जो गरीब लोग हैं जो बाहर काम करते थे, तो जो समझ लीजिए कि हर दिन का उनको पैसा मिलता था वो अब नहीं मिल पाएगा क्योंकि बाहर जाकर काम नहीं कर पाएंगे। उसी के साथ साथ जो एग्रीकल्चर में काम करते थे फार्मर्स, वो अब सही तरीके से इफेक्टिवली काम नहीं कर पाएंगे दिन भर, क्योंकि इतनी भयानक गर्मी वहाँ पर होती है। उसकी वजह से क्या होता है, प्रोडक्टिविटी जो है वो हैम्पर होती है और प्रोडक्टिविटी हैम्पर होने की वजह से जो क्वालिटी है वो हैम्पर होती है और जो इकोनॉमी है उस पर बहुत ही बुरा असर जो है वो हमें देखने को मिलता है। उसी के साथ साथ क्रॉप डैमेज जो है, फूड इनसिक्योरिटी जो है, क्योंकि heat wave की वजह से जो क्रॉप्स है वो भी डैमेज हो जाते हैं। जितनी हीट चाहिए उससे ज़्यादा हीट मिले तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी और उसकी वजह से क्या होगा, फूड इनसिक्योरिटी हो जाएगी। फूड इनसिक्योरिटी के असर भी हम देख रहे हैं, है ना। हमें जो अलग अलग फूड प्रोडक्ट्स है उसको बैन करना पड़ता है, जिसकी वजह से हमारा एक्सपोर्ट जो है वो हैम्पर होता है। उसी के साथ साथ जो इन्फ्लेशन है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है फूड इनसिक्योरिटी होने की वजह से। तो काफ़ी उसके एडवर्स इफेक्ट जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। खासकर जो वीकर सेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर भुगतते हैं, क्योंकि वो जो एसी है वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, जो कूलर है उसमें नहीं रहते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी बुरी अवस्था हो जाती है। अब यहाँ पर लॉन्ग टर्म प्लान क्या हो सकता है इससे बचने का, देखिए, सबसे ईजी है early warning system. Early warning system जैसे सुनामी आती है, जैसे अर्थक्वेक आता है, उसके लिए हमने अर्ली वार्निंग सिस्टम जो है वो लगाई हुई है। तो यहाँ पर भी अगर हम अर्ली वार्निंग सिस्टम कर दें तो यहाँ पर लोग जो है पहले से तैयार रहेंगे कि भाई हमें ऐसे ऐसे करना है, इससे इस तरीके से बचना है। जो heat wave एक्शन प्लान है वो यहाँ पर बनाया देना चाहिए। क्या होता है कि अगर हमारे पास एक्शन प्लान अगर नहीं है तो heat wave आ भी जाए तो हम सिर्फ देखते रहते हैं कि हाँ यार heat wave आ गई, अरे बाप रे इसकी वजह से इतने लोगों की मौत हो गई, ये हो गया वो हो गया। तो ये सारी चीज़ों से बचने के लिए हमें यहाँ पर एक एक्शन प्लान बनाना बहुत ज़रूरी है, ताकि अगर heat wave आए तो हम इसकी जो सुविधा है वो बना सकें। समझ लीजिए यहाँ से केस स्टडी निकलती है, आप एक ias ऑफिसर हो और ias ऑफिसर आप उस जगह पर हो, उस लोकेशन में हो, उस एरिया में हो जहाँ पर heat wave हर साल स्ट्रक करती है, तो उसके लिए आप क्या योजनाएं वहाँ पर बनाना चाहोगे या फिर बना सकते हो, वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। प्लस यहाँ पर जो heat wave है उसको नेचुरल डिजास्टर डिक्लेयर कर देना चाहिए, जिससे क्या होगा कि उसके लिए जैसे हम बाकी डिजास्टर्स के लिए काम करते हैं, मिटिगेटिंग एफर्ट्स लगाते हैं, उसी तरह यहाँ पर भी लगा पाए। पैसिव कूलिंग जो है वो हमें यहाँ पर करना चाहिए। पैसिव कूलिंग यहाँ पर करने की वजह से क्या होता है कि मतलब बेसिकली पैसिव कूलिंग टेक्नोलॉजीज होती है, जैसे नेचुरली वेंटिलेटेड बिल्डिंग्स होती है, है ना, उससे क्या होता है, उससे यहाँ पर जो गर्माहट है वो कम हो जाती है। जो डार्क रूफ है उसको रिप्लेस कर देना चाहिए। डार्क रूफ जो है ज़्यादा यहाँ पर हीट जो है उसको अट्रैक्ट करता है, तो उसको यहाँ पर चेंज कर देना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो है हम यहाँ पर कर सकते हैं, जिससे कि हम यहाँ पर heat wave से बच सकें। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको heat wave के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, एम अकेडमी ऐप डाउनलोड कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।